दोस्तो स्वागत आपका हमारे एक नए वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं साउध मूव इंडेश्टी की फिर्मे सेक्टर साई पलवी की लाइफ इस्टाला बायोग्राफी के बारे में दोस्तो आपको बुता दे कि आज के कुछ सालों पहले साउध की मूवीज को किवल साउध में ही देखा जाता था इसके अलावा ये कहीं भी नहीं देखी जाती थी लेकिन कहते हैं ना की वक्त सबका बदलता है और कुछ ऐसा ही वा साउध मूवी इंडेश्टी के साथ और आज के समय में साउध की मूवीज को दुनिया के हर कोने में देखा जाता है दोस्तो वीडियो सुरू करने से फिल अगर आप भी साई पल्लवी के फैन है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को सुरूस लेकर रहने तक जरूर देखना साई साई पल्लवी के बारे में आपको ऐसी बाते जाने कुमले जो आपको ना पता हूँ और अगर आप साई पल्लवी को दिल से पसंद करते हैं तो आपका एक लाइक दो पंता हैं इनके लिए तो चलिए बीना देरी के वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो आपको बता दे कि इनका रियल नेम साई पल्लवी सेंथा मराई है उनका स्क्रेंड नेम साई पल्लवी है साई पल्लवी का जन्म 9 माई 1992 को कुएमबटू तमिल नाडू में हुआ था हो दोजा 24 के साब से इनके उमर 32 वर्ज हो चुकी है प्रोफेशन से साई पल्लवी एक एक्टेस और मॉडल है दोस्तो आपको बता दे कि साई पल्लवी ने अपनी स्कूलिंग अवीला कॉनवर्ट स्कूल से कम्पलीट की है और ये पढ़ने में काफी अच्छी थी इसके बाद साई पल्लवी ने टिबिल इसी स्टेट मेडिकल से अपनी आगे के पढ़ाई कम्पलीट की चलिए दोस्तो बात करते हैं साई पल्लवी के केरियर के बारे में दोस्तों आपको बुता दे कि साई पल्लवी ने अपने केरियर के स्वाता ऐसा चाइल्ड आर्टिस्ट की थी संद 2005 में आई मूवी कस्तूरी मान से और इनकी ये मूवी आते ही बॉक्स ओफिस पर हिट रही इसके बाद संद 2008 में साई पल्लवी की एक और मूवी है जिसका नाम था धूमधाम और इनकी ये मूवी भी आते ही बॉक्स ओफिस पर चाह गई और हिट रही दोस्तो आपको बुता दी कि संद 2009 से लेकर संद 2016 तक साई पल्लवी की सारी मूवी के वल एवरज ही रही इसके बाद संद 2017 में साई पल्लवी की एक मूवी है जिसको नाम था फिदा और इनकी स्मूवी ने बॉक्स ओफिस पर आते ही ताबर तोर धमाल मचाया और मूवी हिट रही दोस्तो इसके अलावा भी साई पल्लवी ने पने केरियर में कैई सारी मूवी दी है जिनकी लिष्ट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तो आपकी साई पल्लवी की कौन सी मूवी फेवरेट है में कमेंट में जरूर बताएं और अगर आप साई पल्लवी के दिल से पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें चलिए दोस्तो बात करते हैं साई पल्लवी की आवार्स के बारे में दोस्तो आपको बता दे कि साउथ की फेमेस जक्टर साई पल्लवी को डिफरेंट डिफरेंट काटेगरी के कही सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं जिनके लिष्ट आप अपनी स्क्रेंट पर देख सकते हैं चलिए दोस्तो बात करते हैं साई पल्लवी की फैमली के बारे में नाम है राधा कनान साई पल्लवी की सिस्टर का नाम है पूजा कनान दोस्तो कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक साई पल्लवी के बॉइफ्रेंड का नाम है वरुन तेजा चलिए दोस्तो बात करते हैं साई पल्लवी की इंकम के बारे में दोस्तों आपको बता दे कि साई पल्लवी एक मुई करने के पांच करोड रुपए शार्ज करती है इसके अलावा साई पल्लवी की एक ब्रैंड इंडॉस्मेंट की कीमत है एक करोड रुपए इसके अलावा साई पल्लवी ने कुछ इन्वेश्टिमेंट भी की हुई है उससे भी साई पल्लवी की अच्छी खास इंकम होती है चलिए दोस्तों बात करते हैं साई पल्लवी के नेटवर्थ के बारे में दोस्तो दोज्जा 24 किसाफ से साई पल्लवी का टूटर नेतो था 55 करोडर रुपाए चलिए दोस्तो बात करते हैं साई पल्लवी के हाउस के बारे में दोस्तो आपको उपता दी कि कोयंबतू तमिल नाडू में साई पल्लवी का एक आली शान घर है और अपनी इस घर में अपनी पूरी फैमिली के साथ रहती हैं और इनके इस घर में लगबग सारी सुख सुदाय मौजूद हैं दोस्तो स्क्रिन पर आप साई पललवी के घर की कुछ सांदार फोटोज देख सकते हैं चलिए दोस्तो बात करते हैं साई पलललवी की कार्स कलेक्षन के बारे में दोस्तो आपको बुता दिये कि साई पलललवी को लगजरी कार्ष रखने का बेहस ओकेंड की टोटर कार कलेक्षन की कीमत पांच करोड से भी उपर है नमबर एक पराती है मारूती स्विफ्ट जिसकी कीमत है साथ लाक रुपए नमबर दो पराती ओडी एसिक्स जिसकी कीमत है 55 लाक रुपए नमबर तीन पराती बीम डबलू एम थरी जिसकी कीमत है 85 लाक रुपए नमबर शार पराती ओडी एक्ट्रे जिसकी कीमत है 45 लाग रुपए दोस्तो इसके अलावा भी साई पल्लवी के गहरे में कई सारी सांदार गाड़ियों को कलेक्सन है दोस्तो आपको साई पल्लवी कैसी अक्ट्रस लगती है मैं कमेंट में जरूर बताएं और दोस्तो अगर आप साई पल्लवी के दिल से पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तो आपकी साई पल्लवी की कौन सी मुई फेवरेट है मैं कमेंट में जरूर बताएं चलिए दोस्तो आज के लिए बस इतना ही उम्मीद करते हैं हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तो अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक जरूर करें और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमें कमेंट में जरूर बता कि ने झाल झाल